तो हेलो दोस्तों, आज के इस Video में हम लोग बात करने वाले हैं कि स्वास्थ्य और मनरेगा विभाग की तरफ से जो भर्ती निकल कर आ रही है तो उसी के बारे में आज की इस Video में डिटेल्स में बात करेंगे। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इसी तरह की Video आपको हर रोज मिला करे। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आप अभी तक अगर Facebook पेज को लाइक नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से लाइक कर लीजिए, वहाँ पर आपको डायरेक्ट जानकारी मिल जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्वास्थ्य और मनरेगा में खाली पदों पर होगी जल्द बहाली। जी हाँ, ये जो है आज का पेपर है इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस का, और इसमें आप सभी के लिए बहुत अच्छी खबर निकल कर आ रही है, जिसमें बहुत सारे वैकेंसी से रिलेटेड न्यूज़ है यहाँ पे। तो बताना चाहेंगे, अगर आप इस Channel पे नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इसी तरह की Video आपको हर रोज़ मिला करेगी। तो यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहले कि क्या दिया गया है, उसके बाद हम आपको बताने वाले हैं कि ये वैकेंसी कब तक आने वाली है। और अगर आप इस Video को लाइक नहीं किए तो निश्चित तौर पर लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और अंत तक बने रहिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो यहाँ पे बताया गया है कि नई सरकार की गठन व मुख्यमंत्री हेमंत सोर हेमंत सोरेन के शपथ ग्रहण व पहली कैबिनेट मीटिंग जो है 24 घंटे के भीतर हुई, यानी कि हेमंत सोरेन की सरकार जो है बहुत ही तेज़ी से काम होने वाला है और सभी प्रशासन को यानी कि तेज़ी से काम करने का यहाँ पे ऑर्डर दे दिया गया है। उपायुक्त राजेश्वरी बी की अध्यक्षता में समाहरणालय में मुख्य महत्वपूर्ण बैठक कर स्वास्थ्य मनरेगा के रिक्त यानी कि खाली जितने भी पद हैं एक सप्ताह के अंदर जो है इसका विज्ञापन जारी हो जाएगा। यानी कि आपको अगले साल के फर्स्ट वीक में जो है आपको वैकेंसी से रिलेटेड अपडेट देखने को मिलेगी। और ताकि सरकारी कार्यों में जो है किसी तरह की धीमी गति ना हो, इसीलिए जो है इसकी रिक्रूटमेंट जो है सबसे पहले की जाएगी। उसके बाद बताया गया कि कहाँ की बच्चों को स्कॉलरशिप जल्द शत प्रतिशत योग्य बच्चों के खाते में स्थानांतरित किया जाए, यानी कि स्कॉलरशिप के लिए भी बहुत ही सरकार जो है बहुत ही तेज़ी से यहाँ पे काम करने वाली है और यहाँ पे जो है स्कॉलरशिप जल्द से जल्द मिल जाएगी आपके खाते में। उन्होंने कल्याण व अस्पताल गंदे सहित निर्माणाधीन यानी कि जितने भी अस्पताल जो हैं गंदे हैं, साथ ही जो आध, आधा अधूरा काम हुआ है उन सभी की भवन भवनों की जो है जानकारी ली और उन्होंने कहा कि ज़मीन विवाद से संबंधित समस्या को जल्द से जल्द दूर किया जाए ताकि योजनाओं को क्रियान्वयन तेज़ी से काम हो सके। इसलिए जो है वहाँ पे हेमंत सोरेन ने बताया कि जितने भी ज़मीन से रिलेटेड क्वेरीज है उन सभी को जो है यहाँ पे क्लियर कर दिया जाए, उसके बाद जो है वहाँ पे काम तेज़ी से किया जाना चाहिए। और यहाँ पे दिया गया कि अल्पसंख्यक विद्यालय ढाका का कार्य आवंटन प्राप्त कर पूरा किया जाए, यानी कि अल्पसंख्यक विद्यालय का जो है यहाँ पे योजना यानी कि कार्य को पूरा करने का भी निर्देश दिया गया है। उसे हैंडओवर दे दी जाए, यानी कि उसको जो है हैंडओवर दे दी जाए। उन्होंने कहा कि जरमुंडी प्रखंड व अंचल कार्यालय समेत अन्य निर्माणाधीन प्रखंड कार्यालय को जल्द से जल्द पूरा किया जाए, यानी कि सीओ ऑफिस जितने भी हैं वहाँ पे जो है पूरी तरीके से यानी कि प्रखंड अंचल कार्यालयों को जो है बहुत ही तेज़ी से क्लियर यानी कि अच्छी तरह से निर्माण कर दिया जाए। उसके बाद जो यहाँ पे काम जो है बहुत ही तेज़ी से होने वाली है। और यहाँ पे वैकेंसी से रिलेटेड अगर आपको बताना चाहेंगे तो निश्चित तौर पर जो है यहाँ पे पिछली सरकार के मुकाबले ज़्यादा वैकेंसी आने की संभावना पूरी तरीके से, इसीलिए जो है आप अच्छी तरह से तैयारी कीजिए। और यहाँ पे बने भवन को एक हफ्ता में हैंडओवर करने का अल्टीमेटम दिया गया है। और यहाँ पे बताया गया कि बहुत सारे यहाँ पे दिए गए हैं जो कि भवन से रिलेटेड हैं, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स से रिलेटेड है, तो इसे जो है जल्द से जल्द पूरा करने का निर्देश दिया है हेमंत सोरेन की सरकार ने। और निश्चित तौर पर जो है वैकेंसी भी आने वाली है स्वास्थ्य और मनरेगा विभाग की तरफ से, और अच्छी खासी वैकेंसी आने वाली है, इसीलिए जो है आप निश्चित तौर पर जो है अच्छी तरह से तैयारी कीजिए ताकि आने वाले दिनों में जो है आपके पास एक अच्छा खासा जॉब हो। तो आज के इस Video में इतना ही। अगर आपको Video अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इसी तरह की Video आपको हर रोज़ मिला करे। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।